हेलो दोस्तों, मैं हूं Rakesh Kapoor और आप देख रहे हैं judicial competition times की वीडियो सेशंस। इससे पहले आज के सेशन को स्टार्ट करें, वो सभी लोग जो लोग judicial examinations के लिए तैयारी कर रहे हैं वो लोग मेरी website judicialcompetitiontimes.in पर विजिट करके online coaching क्लास उनको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा online mock test, previous papers, model papers और crash course for the mains के लिए भी प्रोविजंस हमारी वेबसाइट पर दिए हैं। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से एज पर your choice जो भी courses लेना चाहते हैं वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके अलावा मेरा YouTube Channel है Rakesh Kapoor चैनल के नाम से, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे सभी वीडियो के जो नोटिफिकेशंस हैं वो आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए आज के सेशन में सबसे पहले देख लेते हैं कि हम लोग क्या स्टडी करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग इन दिनों में crpc को स्टडी कर रहे हैं और crpc का एक section, section नंबर वन ऑलरेडी हम लोग स्टडी कर चुके हैं और आज मैं section नंबर टू के बारे में बात करूंगा। Section नंबर टू में जितने भी डेफिनेशंस दिए हैं उन सभी को हम डिटेल में हर क्लॉजेस को ध्यान से देखकर स्टडी करेंगे। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, क्योंकि सभी क्लॉजेस को जितने भी डेफिनेशन section नंबर टू में दिए हैं उनको मैं डिटेल में डिस्कस कर रहा हूं, पूरा एक्सप्लेन करूंगा, तो ये थोड़ा सा वीडियो सेशन हो सकता है बड़ा हो जाए, तो मेक श्योर आप पेशेंटली इसको आखिरी तक देखिए। ऐसा मत कीजिए उसको स्किप कर दीजिए। उसके पीछे रीज़न ये है कि अगर आपको डेफिनेशंस ठीक से समझ में नहीं आती हैं तो फ्यूचर में crpc में वो वर्ड्स जहां पर भी यूज़ हुए होंगे उनको समझने में आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आएगा। आप कोई भी एक्ट को स्टडी कीजिए, मेक श्योर कर लीजिए जो भी वर्ड्स उसमें यूज़ किए हैं उसका डेफिनेशन आपको सही से पता होना चाहिए, वो जो वर्ड्स हम यूज़ कर रहे हैं उसका सही मीनिंग आपको मालूम होना चाहिए। तो ये जो भी वर्ड्स मैं यूज़ करने वाला हूँ उसकी डेफिनेशन जैसे कि हमारे पास crpc में दी है, उसको ध्यान से देखिएगा और आखिरी तक देखिएगा। तो चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए और देखते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी डेफिनेशंस हमारे crpc में प्रोवाइड की गई हैं। तो चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ और देखते हैं कि हमारे पास section नंबर टू में क्या बात मेंशन की है। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि जब कभी भी हम कोई भी नए सब्जेक्ट को स्टडी करते हैं, शुरुआत हमारी हो सकता है थोड़ी सी स्लो हो। जो भी पर्सन कोई भी नए एक्ट को जब भी स्टार्ट करता है तो उसकी शुरुआत हमेशा थोड़ा स्लो होती है, क्योंकि लर्निंग प्रोसेस में कुछ कंसेप्ट्स को दिमाग में बिठाने में थोड़ा सा समय लग सकता है। इसलिए जब कभी भी आप कुछ नए सब्जेक्ट को स्टार्ट करें तो ध्यान से उसे देखें, हर वर्ड को, हर फ्रेजेस को, पैराग्राफ्स को, जो एक्सप्लेनेशंस दी गई हैं, एक्सेप्शंस दी गई हैं, उनको आराम से ध्यान में कर बिठा लें।
एक बार कंसेप्ट दिमाग में पूरा बैठ गया तब आप चाहे सुपर फास्ट स्पीड से रिवीजन कर लीजिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन शुरुआत में ऐसा मत कीजिए कि बस फटाफट फॉर्मेलिटी के लिए आप उसको फॉर्मेलिटी के लिए करे जा रहे करे जा रहे हैं और आज हमने 20 क्वेश्चंस कर लिए, आज मैंने 50 पेजेस पढ़ लिए। ऐसे मत कीजिए। चाहे आपकी कैपेसिटी 50 पेजेस को पढ़ने की है, 100 पेजेस को पढ़ने की है, लेकिन वो सारी चीज़ें आपको थॉरोली क्लियर हो जानी चाहिए। सिर्फ रीडिंग लगाने के लिए स्टडी मत कीजिए क्योंकि उसका कोई यूज़ नहीं है, वो कुछ ही दिनों में आप भूल जाएंगे। तो कंसेप्ट्स को अपने जहन में अच्छे से लेने के लिए उसे थॉरोली उसके मीनिंग को समझिए और उसे प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करने के करने की कोशिश भी कीजिए, ताकि आपको पता चलेगा कि मैं इसका फ्यूचर में क्या यूज़ कर सकता हूँ। हो सकता है कोई प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चंस आपके सामने आए और उन कंसेप्ट्स को फिर हमें उस लॉजिक में यूज़ करना हो और आपने तो बस रट्टा लगा लिया था और इसलिए आप उसको नहीं इंप्लीमेंट कर लेते हो। यहाँ पर एक बड़ा प्रॉब्लम वाली बात हो सकती है। तो चलो ठीक है, ये सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा और स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ। सबसे पहले हम डेफिनेशंस देख लेते हैं जैसे कि हमारे section नंबर टू में दिए हैं। सबसे पहला क्लॉज हमारे पास है क्लॉज नंबर ए। आप सब लोग सभी इसको स्क्रीन को ध्यान से देखते रहिए जहाँ जहाँ पर भी मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ, ताकि आपका फोकस अच्छा बनेगा तो आपको कंसेप्ट समझ भी अच्छे से आ जाएंगे। तो सबसे पहला वर्ड हमारे पास है बेलेबल ऑफेंस। जैसा कि नाम ही इंडिकेट कर रहा है कि कोई ऐसा ऑफेंस है जो कि बेलेबल है। तो नॉर्मली हम लोग इसकी डेफिनेशन क्या बोल देते हैं अगर जनरलिटी में दें तो जनरलिटी में लोग कहते हैं अरे यार वो सारे ऑफेंसेस जो बेलेबल हैं वो बेलेबल ऑफेंस होते हैं। हाँ, यहाँ तक बात सही है, लेकिन ये पूरी तरह से एक्यूरेट डेफिनेशन नहीं है। तो सर एक्यूरेट डेफिनेशन क्या है? एक्यूरेट डेफिनेशन के बारे में वो कह रहे हैं कि ये वो ऑफेंसेस हैं जिसको हमने फर्स्ट शेड्यूल में बेलेबल शो किया है। हमारे crpc में एक फर्स्ट शेड्यूल दिया है, उस शेड्यूल में पांच कॉलम बनाया है उन्होंने और वहां पर उन्होंने बताया है कि ये वाले ऑफेंसेस बेलेबल हैं और ये वाले ऑफेंसेस नॉन बेलेबल हैं। तो उस शेड्यूल में जहां पर उन्होंने अगर लिखा है कि ये वाला ऑफेंस बेलेबल है तो उसको मानेंगे कि ये ऑफेंस बेलेबल है। और या फिर मान लो हमारे crpc में उस शेड्यूल में कोई ऑफेंस ना लिखा हो, क्योंकि बेसिकली शेड्यूल में तो जो लिखे हैं वो ipc के सेक्शंस लिखे हैं, लेकिन crpc तो और भी जो क्रिमिनल लॉ है उन पर भी लागू होता है। तो हो सकता है हमारे पास कोई और लॉ हो और उस लॉ में, उस स्पेशल एनेक्टमेंट में उस पर्टिकुलर ऑफेंस को बेलेबल शो किया गया हो। मैं दोबारा से बता रहा हूं, शेड्यूल में सिर्फ ipc के बारे में बताया गया है, तो ipc वालों का तो हमको पता चल जाएगा कि ये वाले बेलेबल शो किए गए हैं इसलिए बेलेबल ऑफेंस हो गए। लेकिन मान लो हमारे पास और भी तो क्रिमिनल लॉ हैं, जो कि ipc से अलग हैं, जैसे food and adulteration act, NDPS act, narcotics वाला जो एनडीपीएस एक्ट हो गया, इसी तरह से आपका पोटा, मकोका, बहुत सारे ऐसे और भी क्रिमिनल लॉज हैं। अगर उनमें कोई भी ऑफेंस बेलेबल दिखाया गया है तो वो crpc के हिसाब से बेलेबल माना जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा बाकी वो सभी ऑफेंसेस जो कि नॉन बेलेबल हैं, बेलेबल के अलावा जो बचेंगे वो सारे नॉन बेलेबल होंगे, तो वो सब के सब जो बाकी बेलेबल जो नहीं है वो नॉन बेलेबल माना जाएंगे। और अगर आप वैसे भी नहीं समझना चाहते उस बात को तो आप शेड्यूल में देख लो, शेड्यूल में ऑलरेडी उन्होंने लिखा होगा नॉन बेलेबल, तो वहां से ही आपको पता चल जाएगा कि ये वाले ऑफेंसेस बेलेबल हैं और ये वाले नॉन बेलेबल हैं। ठीक हो गया। तो सबसे पहले जो ध्यान में रखने की बात है कि बेलेबल ऑफेंस का जो डेफिनेशन है वो कौन से क्लॉज में दिया हुआ है, क्लॉज ए में, क्योंकि एग्जामिनेशन में पूछ लेंगे कि टू ए में क्या मेंशन किया, तो टू ए में बेलेबल ऑफेंस लिखा है। क्लियर हो गई बात। तो फिर आगे बढ़ते हैं। दूसरा है हमारे पास चार्ज, बी में मेंशन किया हुआ है चार्ज। चार्ज का क्या मतलब है? चार्ज के बारे में जो इन्होंने डेफिनेशन दिया है वो थोड़ी सी टेक्निकल डेफिनेशन दिया है, नॉर्मली लोगों को ये समझ में नहीं आती, लेकिन हम जरा इसे आराम से समझ लेते हैं और देख लेते हैं कि इसका क्या मीनिंग है। Charge includes any head of charge when the charge contain more head than one. तो चार्ज किसी भी एक हेड को इंक्लूड, इंक्लूड कर सकता है जब उस चार्ज में एक से ज्यादा हेड हो। ये तो इसका हिंदी मीनिंग हो गया, लेकिन सर इससे तो हमें कुछ समझ में नहीं आया। तो मैं एक काम करता हूं, इसको बिल्कुल डाइल्यूट करके एक सिंपल भाषा में समझाता हूं। चार्ज जिसको हम हिंदी में कहते हैं आरोप, किसी पर कोई आरोप लगाना। आरोप का क्या मतलब हुआ? किसी पर कोई लांछन लगाना कि भाई तुमने ये काम किया, तुमने ये अपराध किया, है ना। तो अगर मैं इसको लीगल टर्म्स में बोलूं तो मैं ये बोलूंगा ये एक ऐसा इंप्यूटेशन होता है जो हम किसी भी एक्यूज पर्सन के अगेंस्ट लगाते हैं कि उस पर्सन ने ये एक्ट किया है जो कि हमारे किसी पर्टिकुलर लॉ में पनिशेबल है, जैसे कि ipc में पनिशेबल या किसी और लॉ में पनिशेबल है। तो चार्ज का मतलब हुआ ऐसा कोई भी इंप्यूटेशन जो हम किसी भी एक्यूज पर्सन के अगेंस्ट लगाते हैं कि उसने ये ऑफेंस कमिट किया है, तो उसको हम चार्ज बोलते हैं। अब चार्ज जब लगता है तो जरूरी नहीं है कि एक ही section पे लगे। जैसे कि कई बार किसी लोगों की आपस में लड़ाई हो गई, मारपीट हो गई, तो कौन सा section लगा? 303। उसने उसे धमकी दी तो हो सकता है कि 506 लग गया हो। कोई हड्डी वगैरह टूट गई हो, कोई शार्प वेपन इस्तेमाल किया हो, कोई डेंजरस वेपन यूज किया हो, तो साथ में शायद 326 भी लगी हुई हो कुछ लोगों के खिलाफ। तो यहां पर हमारे पास 506 भी लग गया या 326 भी लग गया या मान लो 323 भी लग गया, किसी मामलों में और भी सेक्शंस लग गए। तो ये सारे सेक्शंस एक से ज्यादा हैं।
तो इस चार्ज में मोर देन वन हेड भी हो सकते हैं। तो किसी चार्ज में एक सिंगल ऑफेंस का हेड भी हो सकता है और एक से ज्यादा ऑफेंसेस का भी हेड हो सकता है, जैसे तीन चार पांच सेक्शंस एक ही चार्ज में लगे हों, ऐसा भी हो सकता है। इसीलिए वो बोल रहे हैं कि charge include any head of charge when the charge contain more head than one. तो जब चार्ज में एक से ज्यादा हेड कंटेन कर रहे होते हैं तो इसका मतलब एक से ज्यादा सेक्शंस भी वो कंटेन कर सकता है। तो बेसिकली ये एक तरह का इंप्यूटेशन है जो हम किसी भी एक्यूज पर्सन के अगेंस्ट लगाते हैं कि उसने कोई भी ये पर्टिकुलर ऑफेंस कमिट किया है। नेक्स्ट है हमारे पास क्लॉज नंबर सी। तो चार्ज किसमें मेंशन किया हुआ है? बी क्लॉज में। ए क्लॉज में क्या मेंशन किया था? बेलेबल ऑफेंस और नॉन बेलेबल ऑफेंसेस। साथ साथ याद रखते रहना, बाद में रट्टे मारोगे तो कोई फायदा नहीं है। अभी साथ साथ सीरीज चल रही है, साथ साथ याद करते रहो, फ्यूचर में दोबारा से शायद देखने की जरूरत ना भी पड़े, शायद एक आधी बार रिवाइज कर लें तो काम चल जाएगा। अगला है हमारे पास C clause. C clause, C से कॉग्निजेबल, सी से ही कॉग्निजेबल ऑफेंस शब्द इस्तेमाल हुआ है और सी से ही कॉग्निजेबल केस शब्द भी इस्तेमाल हुआ है। तो कॉग्निजेबल ऑफेंस का क्या मतलब है या कॉग्निजेबल केस का क्या मतलब है, दोनों बातें ही हमारे यहां पर दी हुई हैं। कॉग्निजेबल ऑफेंस का मतलब हुआ कोई भी ऐसा ऑफेंस, या कॉग्निजेबल केस का मतलब हुआ ऐसा कोई केस जिसमें police officer in accordance with the first schedule या किसी और लॉ में बिना वारंट के अरेस्ट कर सकती है। यहां पर जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि कोई भी पुलिस ऑफिसर जिन मामलों में बिना वारंट के अरेस्ट कर सकती है वो मामले कॉग्निजेबल ऑफेंसेस होते हैं, और जो केसेस होते हैं उन केसेस को हम कॉग्निजेबल केसेस बोलते हैं। ठीक है, तो बेसिकली कॉग्निजेबल ऑफेंसेस और कॉग्निजेबल केसेस वो मैटर्स हैं, वो केसेस हैं जिसमें पुलिस ऑफिसर को मैजिस्ट्रेट से कोई भी वारंट लेने की जरूरत नहीं है, वो खुद से ही बिना वारंट के ही उस मामले में अरेस्ट कर सकता है और इवन विदाउट परमिशन के इन्वेस्टिगेट भी कर सकता है। ठीक होगी बात। तो ये है हमारे पास क्लॉज नंबर सी। तो क्लॉज नंबर सी में जो मेंशन किया है वो है कॉग्निजेबल ऑफेंसेस और कॉग्निजेबल केसेस। नेक्स्ट जो हमारे पास वर्ड इस्तेमाल हुआ है वो है कंप्लेंट। बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। कंप्लेंट के ऊपर अगर आप देखोगे तो काफी सारे इंटरव्यू पे क्वेश्चन बनते हैं, मेंस के क्वेश्चंस बनते हैं, प्री के क्वेश्चंस बनते हैं। जब आप जज बन जाओगे तो ये section तो ऐसा है रोज इस्तेमाल होगा, रोज मैक्सिमम केसेस में ये वर्ड इस्तेमाल हो रहा होगा वहां पर, क्योंकि केसेस को हम दो तरह से चला सकते हैं, एक इंस्टीट्यूट ऑन पुलिस रिपोर्ट और otherwise then instituted on police report. यानी कुछ मामलों में एफआईआर दर्ज होती है, कुछ मामलों में एफआईआर दर्ज नहीं भी होती। तो जिनमें एफआईआर दर्ज नहीं होती वहां पर हमें कंप्लेंट फाइल करनी पड़ती है। तो यहां पर उसी के बारे में बात की गई है, कंप्लेंट के बारे में बात की गई।
अब ये कंप्लेंट है क्या? जो हम पुलिस को देते हैं वो कंप्लेंट होती है? नहीं, पुलिस को तो हम इंटीमेशन देते हैं। तो कंप्लेंट किसको देते हैं? कंप्लेंट हम देते हैं हमेशा मजिस्ट्रेट को, याद रखना। पुलिस को हम देते हैं इंफॉर्मेशन और मजिस्ट्रेट को देते हैं हम कंप्लेंट। अब ये कंप्लेंट लीगली अगर मैं इसको डेफिनेशन के फॉर्म में देखूं तो इसका क्या मतलब है? कंप्लेंट के बारे में कह रहे हैं वो, it means any allegation made orally, screen पर देखिए, एलिगेशन मेड ओरली और इन राइटिंग टू मजिस्ट्रेट, यानी ये कोई ऐसे एलिगेशंस होते हैं जो हम किसी मजिस्ट्रेट को ओरली या राइटिंग देते हैं। मतलब किसी आदमी ने कोई ऑफेंस कमिट किया है तो ओरली हम उसको जाके बोल रहे हैं या राइटिंग में दे रहे हैं। सर क्या हम ओरली खड़े होकर बोल सकते हैं? हाँ बोल सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिस में नहीं है ओरली करना। अगर आप कोर्ट में जाओगे और कंप्लेंट फाइल करोगे तो राइटिंग में ही करना चाहिए आमतौर पर, और राइटिंग में ही होती है। 99.99% केसेस में राइटिंग में ही होती है। लेकिन प्रोसीजर ये कह रहा है कि आप ओरली भी जाके बोल सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कंप्लेंट एक ऐसी एलिगेशंस है जो हम ओरली या राइटिंग में मजिस्ट्रेट को दे सकते हैं, इस इंटेंशन से देते हैं कि वो पर्सन कोई एक्शन ले ले इस कोड के तहत, crpc के तहत, उस पर्सन के खिलाफ जिसके खिलाफ हम वो कंप्लेंट दे रहे हैं उसके खिलाफ ये मजिस्ट्रेट एक्शन ले लें। अब कहते क्या है हम कंप्लेंट में, क्या हम कंप्लेंट में हम कहते हैं that some person whether known और unknown has committed an offence but does not include the police report. तो कंप्लेंट एक ऐसा एलिगेशन है जिसमें हम वो एलिगेशंस ओरली या राइटिंग में किसी पर्सन के अगेंस्ट लगाते हैं। अब वो पर्सन जिसके खिलाफ हम एलिगेशन लगा रहे हैं वो नोन आदमी भी हो सकता है, वो कोई व्यक्ति ऐसा भी हो सकता है जिसके बारे में आप पहले से कुछ नहीं जानते, वो अज्ञात व्यक्ति भी हो सकता है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि हमेशा वो आदमी नोन ही हो जिसके खिलाफ आप एलिगेशन लगा रहे हैं, हो सकता है वो आदमी अननोन भी हो। मान लो आप कहीं जा रहे हैं फैमिली के साथ और अचानक से एक आदमी आया बाइक पर, उसने आपके साथ जो लेडी थी उनकी कोई गोल्ड की चेन खींच ली रास्ते में और वो भाग गया। आपने शक्ल तो पहचान ली उसकी, लेकिन आप उसको पहचानते नहीं हैं पहले से। तो फिर आप थाने में जाते हैं, पुलिस स्टेशन में जाते हैं और वहाँ जाकर कहते हैं कि देखिए हम वहाँ से जा रहे थे, रास्ते में एक आदमी पल्सर पर आया और अचानक से उसने हमारी मिसेज या जो भी कोई पर्सन हो उसके गले से चेन जो है स्नैच कर ली है, है ना। तो पुलिस पूछती है कि भाई कौन व्यक्ति हो, कहते हैं हम जानते नहीं है लेकिन सामने आने में पहचान सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है सिचुएशन, अननोन पर्सन है। कुछ लोगों का ना एक और मिसकंसेप्शन है कि कंप्लेंट हमेशा कॉग्निजेबल ऑफेंस की होती है या नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस की होती है। ऐसे नहीं होता। कंप्लेंट जरूरी नहीं है कि नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस की ही हो, वो कॉग्निजेबल ऑफेंस की भी हो सकती है। तो दिमाग से अगर ये कहीं कंसेप्शन, मिसकंसेप्शन है, कहीं ऐसा डाउट है कि नहीं जी वो तो हमेशा एनसीआर जब लॉज नहीं होती तो हम कंप्लेंट फाइल करने जाते हैं, ऐसा नहीं है। कॉग्निजेबल ऑफेंस के लिए भी कंप्लेंट फाइल हो सकती है। ठीक होगी बात। इसमें एक और खास बात यहां पर है कि वो कहते हैं it does not include a police report.
तो पुलिस जब कभी भी अपनी कोई रिपोर्ट अंडर section 173 कोर्ट में फाइल करते हैं, पुलिस रिपोर्ट क्या होती है? जब कोई मैटर पुलिस के सामने आता है तो पुलिस उसमें इन्वेस्टिगेशन करती है। इन्वेस्टिगेशन करने के बाद क्या करती है, या तो उसमें कोई फाइनल रिपोर्ट लगा देती है या उसमें कोई चार्जशीट लगाती है, है ना। तो इसमें जो चार्जशीट आई हो या फाइनल रिपोर्ट आई हो, दोनों सिचुएशन में जो रिपोर्ट सबमिट हो रही है वो कंप्लेंट नहीं कहलाती। मैं दोबारा बोल रहा हूं, वो कंप्लेंट नहीं कहलाती। इसीलिए उन्होंने लिखा है but does not include a police report. ठीक हो गया। चलो कंप्लेंट भी हमारे समझ में आ गया जो जहां तक डेफिनेशन का सवाल है। आगे प्रोसीड करते हैं और देखते हैं हमारे पास क्या-क्या कंटेंट है जो कि हमें यूज हो सकता है फ्यूचर में। अब हमारे यहाँ पर section नंबर टू डी में एक एक्सप्लेनेशन भी दिया है। एक्सप्लेनेशन में वो कह रहे हैं a report made by police officer in case which discloses after investigation the commission of non cognizable offence shall be deemed to be a complaint. Sir अभी या तो आप कह रहे थे कि पुलिस रिपोर्ट जो है वो कंप्लेंट नहीं होती, लेकिन एक्सप्लेनेशन में तो उन्होंने कह दिया कि वो कंप्लेंट होती है। देखिए, हमें जो भी section को पढ़ना होता है हमेशा उसके एक्सप्लेनेशन के साथ ही रीड करना होता है। Section में तो उन्होंने कह दिया कि नहीं पुलिस रिपोर्ट कंप्लेंट नहीं होती, लेकिन फिर उन्होंने एक्सप्लेन भी किया आगे कि अगर मान लो कोई भी पुलिस रिपोर्ट सबमिट हुई है जिसके में अगर कोई भी ऑफेंस जो कमिट हो रहा है वो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस है, अगर पुलिस रिपोर्ट में इन्वेस्टिगेशन के बाद ये पाया जाता है कि जो ऑफेंस कमिट हुआ है वो एक नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, तब ऐसी रिपोर्ट को कंप्लेंट मान लिया जाएगा। मैं दूसरे शब्दों में अगर बोलूं तो अगर, अगर रिपोर्ट ये इंडिकेट कर रही है कि कॉग्निजेबल ऑफेंस कमिट हुआ है तो वो कंप्लेंट नहीं कहलाती, लेकिन अगर इन्वेस्टिगेशन के बाद 173 ऑफ crpc में अगर कोई भी रिपोर्ट सबमिट की है और उससे ये लग रहा है कि कोई नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस कमिट हुआ है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में हम उसको क्या मानेंगे, उसे कंप्लेंट मानेंगे। और जो पुलिस ऑफिसर होता है जो वो रिपोर्ट सबमिट करता है उसको हम डीम कर लेंगे कि ये व्यक्ति कंप्लेनेंट है। जो पुलिस ऑफिसर वो रिपोर्ट सबमिट कर रहा होगा उसको हम कंप्लेनेंट मान लेंगे उस केस में, ठीक है। So this is what is mentioned in explanation. चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास section में तो सिर्फ इतनी ही बात लिखी थी, लेकिन आपके रेफरेंस के लिए, आपके नॉलेज के लिए मैंने कुछ और भी चीजें यहां पर ऐड की हैं ताकि आपका नॉलेज और एनहांस हो जाए। अब यहां पर क्वेश्चन ये उठता है कि कौन व्यक्ति कंप्लेंट फाइल कर सकता है? क्या कोई पर्टिकुलर टाइप के लोग हैं जो कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं या कोई भी कंप्लेंट फाइल कर सकता है? यहां पर उनका कहना है any person can set the law in motion and no specific authorization is necessary to file a complaint.
देखिए, इसमें पहली बात तो ये कि किसी भी तरह का कोई ऑथराइजेशन का रिक्वायरमेंट नहीं होती। भाई हम किसी को कोई पावर अटॉर्नी दें और वो उस पावर अटॉर्नी के बेसिस पर ही कंप्लेंट फाइल करे, ऐसा कुछ नहीं होता इसमें। इसमें कोई भी व्यक्ति लॉ को मोशन में ला सकता है, कोई भी व्यक्ति कंप्लेंट फाइल कर सकता है, पहली बात। लेकिन कुछ ऑफेंसेस ऐसे होते हैं जिनमें कुछ पर्टिकुलर लोग जिनके पास उस केस को इंस्टीट्यूट करने का लोकस स्टैंडी हो, वो ही कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं, बाकी लोग कंप्लेंट फाइल नहीं कर सकते। भाई ऐसे सर कौन से लोग होते हैं? ये कहते हैं जैसे मैरिज के मामले हैं, मान लो डिवोर्स का पिटीशन है, हस्बैंड या वाइफ ही डाल करेंगे, हस्बैंड या वाइफ ही डालेंगे। अगर वाइफ को लेना है तो वाइफ डिवोर्स का पिटीशन डालेगी, हस्बैंड लेना है तो हस्बैंड डालेगा। ऐसा तो ये नहीं है कि कोई रिश्तेदार कोई और डाल देंगे, कोई और रिलेटेड डाल लेंगे, कोई दोस्त डाल देंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो वो लोग इस मामले में कंप्लेंट नहीं डाल सकते। इसी तरह से डिफेमेशन के मामलों में भी वो व्यक्ति जो डिफेम्ड हुआ है, जो एग्रीव्ड व्यक्ति है, तो वो पिटीशन लेकर आएगा, वो कंप्लेंट डालेगा, ठीक है। इसके अलावा वो सारे मामले जो कि section नंबर 195 से लेकर section नंबर 197 ऑफ crpc में मेंशन किए गए हैं, उनमें भी सिर्फ वही पर्सन सूट फाइल कर सकता है या कंप्लेंट फाइल कर सकता है जो कि पर्सन एग्रीव्ड होता है, बाकी लोग नहीं फाइल कर सकते, ठीक है। So this is what is mention के कौन लोग कंप्लेंट फाइल कर सकता है। तो जनरली कोई भी कर सकता है, लेकिन जहां पर एक स्पेशल कॉन्टेक्स्ट हो, जैसे मैरिज है, डिफेमेशन है, या section 195 से लेकर 197 तक दिए हुए हैं, उनमें सिर्फ एग्रीड पर्सन ही उस पिटीशन को फाइल कर सकता है, यानी कंप्लेंट फाइल कर सकता है। अब कंप्लेंट के क्या कुछ एसेंशियल्स भी होते हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि जरूरी होती हैं हमको देखने की कि इससे पहले हम कंप्लेंट फाइल करें कि उसके बगैर हम कंप्लेंट को ट्रीट ही नहीं करेंगे, उसे कंप्लेंट नहीं मानेंगे। तो क्या-क्या अनिवार्यताएं हैं, क्या-क्या नेसेसिटीज हैं किसी भी पिटीशन को कंप्लेंट बनाने के लिए। तो कंप्लेंट बनाने के लिए किसी भी पिटीशन को जो सबसे पहली चीज होती है जो हमको देखनी होती है वो कि या तो वो जो एलिगेशंस आप लगा रहे हो वो एलिगेशन ओरल में होने चाहिए या राइटिंग में होना चाहिए। आप बोल के बोल दीजिए, बोल के चलो ओरली बता दीजिए कि मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ है, आप राइटिंग में भी दे सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप कंप्लेंट में ये लिखेंगे कि किसी व्यक्ति ने कोई ऑफेंस कमिट किया है, ये व्यक्ति नोन भी हो सकता है, अननोन भी हो सकता है। तो कंप्लेंट में ये लिखना जरूरी होता है कि कोई ऑफेंस कमिट हुआ है और किसी नोन या अननोन व्यक्ति ने ये ऑफेंस कमिट किया है। तीसरा, ये कंप्लेंट हमेशा हम किसी मजिस्ट्रेट को देते हैं, पुलिस ऑफिसर को नहीं देते। और चौथा, किस पर्पस के लिए तुमने ये कंप्लेंट फाइल किया है। कंप्लेंट फाइल किया है कि आप ये चाहते हैं कि उस पर्सन के अगेंस्ट कोई भी एक्शन लिया जाए, उस पर्सन के अगेंस्ट कोई भी एक्शन लिया जाए, इस इंटेंशन से वो कंप्लेंट फाइल किया जाता है।
अब नेक्स्ट आते हैं हम नेचर ऑफ प्रोटेस्ट के बारे में। Nature of protest petition. अब ये प्रोटेस्ट पिटीशन क्या होती है, सबसे पहले तो हमको ये समझना पड़ेगा कि ये प्रोटेस्ट पिटीशन क्या होती है। जब प्रोटेस्ट पिटीशन समझ में आएगी तभी हम इस उसकी नेचर को समझ पाएंगे, यानी कि ये जो मैं पढ़ा रहा हूं तभी समझ में आएगा कि जब हमें समझ में आएगा कि प्रोटेस्ट पिटीशन होता क्या है। प्रोटेस्ट पिटीशन का मतलब ये है कि जब कभी भी कोई एफआईआर लॉन्च होती है या कोई भी इन्वेस्टिगेशन पुलिस करती है और उसके बाद पुलिस इस कंक्लूजन पे पहुंचती है इन्वेस्टिगेशन करने के बाद कि कोई भी ऑफेंस नहीं बन रहा है, यानी कि पुलिस फाइनल रिपोर्ट लगा देती है किसी मामले में, एफआईआर लॉन्च होने के बाद, इन्वेस्टिगेशन करने के बाद अगर पुलिस फाइनल रिपोर्ट लगा दे कि कोई भी अपराध बनता नहीं है, तो कंप्लेनेंट उस रिपोर्ट के अगेंस्ट, उस फाइनल रिपोर्ट के अगेंस्ट एक पिटीशन डालता है कि नहीं, ये पुलिस की रिपोर्ट गलत है, ऑफेंस तो बन रहा है। ऐसी पिटीशन को हम प्रोटेस्ट पिटीशन बोलते हैं। अब ये प्रोटेस्ट पिटीशन की नेचर कैसी होती है, वो कह रहे हैं a protest petition is in the nature of a complaint and should be dealt with in accordance with the provisions of chapter number 16 of crpc. तो जो प्रोटेस्ट पिटीशन होती है उसकी जो नेचर होती है वो नेचर हमेशा कंप्लेंट की होती है, और कंप्लेंट को डील करने के लिए हमारे पास प्रोविजंस कहाँ दिए हैं, चैप्टर नंबर 16 ऑफ crpc में दिया। इसीलिए प्रोटेस्ट पिटीशन को डील करने के लिए जो प्रोविजंस लगेंगे वो हमेशा जो चैप्टर नंबर 16 में लिखे हैं वही लगेंगे और उसी को हमको फॉलो करना होगा। ठीक हो गया, चलिए आगे आते हैं। अब मान लीजिए हम कोई भी पिटीशन लगा रहे हैं अंडर section 125 crpc में, यानी कि मेंटेनेंस के लिए अगर कोई भी पिटीशन वाइफ ने से फॉर एग्जांपल लगाई है अंडर crpc, तो ऐसी पिटीशन की नेचर क्या है, क्या ये कंप्लेंट मानी जाती है या ये सिंपल एक एप्लीकेशन मानी जाती है? इस कॉन्टेक्स्ट में वो कह रहे हैं application under section 125 crpc is not a complaint as there is no allegation that person has committed an offence. बड़ा इंपॉर्टेंट है ये बात। नॉर्मली लोग कहते हैं कि यार इसके खिलाफ एक कंप्लेंट लगा दी है, मेंटेनेंस के लिए कंप्लेंट लगा दी है। अरे भैया मेंटेनेंस के लिए किस बात की कंप्लेंट? आप तो यही कह रहे हो ना कि ये आदमी हमें मेंटेनेंस नहीं दे रहा, मेंटेनेंस नहीं दे रहा तो मेंटेनेंस ना देना कोई अपराध तो नहीं है। मेंटेनेंस नहीं दे रहा तो इसके लिए कोई अलग से पनिशमेंट नहीं है crpc, ipc में। बस इतना है कि कोर्ट मेंटेनेंस बना सकती है। हाँ, उस मेंटेनेंस को ना दे तो उसके एग्जीक्यूशन के लिए उसे इंप्रिजन कर सकते हैं, वो एक अलग फैक्टर है। तो क्योंकि मेंटेनेंस की पिटीशन में कहीं पर भी ये एलिगेशन नहीं होता कि उस पर्सन ने कोई भी ऑफेंस कमिट किया है, इसलिए 125 crpc की जो एप्लीकेशन होती है वो कभी भी कंप्लेंट नहीं होती, याद रखिएगा। ठीक है, अब हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं जो कि हमको ध्यान में रखने चाहिए, क्योंकि आज जो लेक्चर मैं दे रहा हूं ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ध्यान से देखते रहो आप इसको, जल्दबाजी मत मचाना, मैं बार बार आपसे बोल रहा हूं। जो कंटेंट मैं आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूं ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और नॉर्मली अगर आप वीडियोस में देखेंगे तो कंटेंट आपको मिलेंगे नहीं, तो बड़ी पीसफुली आप देखिए, आराम से देखिए, मैं भी कोई जल्दबाजी नहीं लगा रहा हूं पढ़ाने में। तो हमारे पास एक कंसेप्ट है कंप्लेंट सेंड बाय पोस्ट। अगर कोई भी कंप्लेंट अगर हम पोस्ट से सेंड करते हैं तो उसके लिए क्या हमारे पास कोई केस लॉ है जिसको हम इस्तेमाल कर सकें? तो केस का नाम है state versus S D Gupta 1973 C R L J, page number triple nine और इलाहाबाद हाई कोर्ट का मैटर है। इसमें उनका कहना है a complaint need not be presented before the magistrate presently, it may be send by post also. तो कई बार हम लोग सोचते हैं कि यार ये जो हम कंप्लेंट डाल रहे हैं ये पर्सनली जाकर हमको डालना पड़ेगा। ऐसा नहीं है, आप कंप्लेंट फाइल करना चाहते हो जरूरी नहीं है पर्सनली ही जाकर करो। साइटेशन ये कह रही है स्टेट वर्सेस एस डी गुप्ता कि आप इवन पोस्ट से भी भेज सकते हो अपनी कंप्लेंट को, उसको भी कंप्लेंट ही ट्रीट किया जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है कि पर्सनली जाकर ही फाइल करेंगे, ठीक है। अब रिटर्न ऑफ कंप्लेंट के कॉन्टेक्स्ट में भी हमारे पास एक केस लॉ है और केस का नाम है ए विनायंगम वर्सेस सुभाष चंद्रम 2000 CRLJ। ये मद्रास का डिवीजन बेंच का केस है और यहां पर उनका क्या कहना है, वो कहते हैं there is no provision in CrPC for the return of the complaint merely because it contain defect, the complaint has to suffer. अगर मान लो कंप्लेंट में कोई भी डिफेक्ट है तो कंप्लेनेंट को सफर करना पड़ेगा। अगर आप सोचें कि कंप्लेंट को हम रिटर्न कर दें, आपने कंप्लेंट डाली है, हम कंप्लेंट तुमको वापस दे दें, कंप्लेंट वापस नहीं हो, नहीं, नहीं दी जाती। ये बोल रहे हैं इस, इस साइटेशन में तो यही बोल रहे हैं, इस साइटेशन में वो यही बोल रहे हैं कि अगर कोई डिफेक्ट है तो कंप्लेंट को सफर करना पड़ेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं, एक और वर्ड यूज हुआ है section नंबर टू में और वो है हाई कोर्ट। हाई कोर्ट का क्या मीनिंग है, चलिए जरा क्लॉजेस को देखते हैं, क्लॉजेस में क्या लिखा है उसी से हमें पता चलेगा कि बेसिकली इसका क्या मीनिंग है। वो कहते हैं क्लॉज नंबर वन में देखिए, in relation to any state the high court for that state. मान लो अगर मैं किसी स्टेट के बारे में बात करूं तो उस स्टेट की जो हाई कोर्ट होती है वही हाई कोर्ट कहलाएगी। जैसे इलाहाबाद की यूपी में इलाहाबाद हाई कोर्ट, इसी तरह से मान लो मैं हरियाणा और पंजाब के बारे में बात करूं तो हरियाणा और पंजाब की common high court, Punjab and Haryana high court. तो किसी स्टेट की जो भी हाई कोर्ट होती है वो हाई कोर्ट कहलाती है। ये पहला क्लॉज है। दूसरा वो कहते हैं इन रिलेशन टू यूटी यानी कि union territory to which the jurisdiction of the high court for the state has been extended by law, that high court.
अब मान लो हमारे पास चंडीगढ़ है, क्या चंडीगढ़ की कोई अलग हाई कोर्ट है? नहीं, चंडीगढ़ की तो कोई अलग हाई कोर्ट नहीं है। तो फिर कौन सी है? चंडीगढ़ की, चंडीगढ़ की भी वही है, पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट। यही बात इन्होंने बोली है कि अगर मान लो यूटी है तो यूटी में उसका ज्यूरिडिक्शन जिस हाई कोर्ट को होगा उस यूटी की भी वही हाई कोर्ट कहलाएगी। ठीक हो गया। So this is what is mentioned है। आगे कहते हैं in relation to other UTs the highest court of criminal appeal for that territory other than the Supreme Court of India. इसके अलावा वो कहते हैं कि मान लो अगर कोई और यूनियन टेरिटरीज हैं तो वहां की जो भी हाईएस्ट क्रिमिनल ऑफ अपील होती है उस टेरिटरी की सुप्रीम कोर्ट को छोड़कर वो हाई कोर्ट कहलाती है। तो सुप्रीम कोर्ट को छोड़कर क्रिमिनल केसेस में जो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील होती है वो तो हाई कोर्ट ही होती है। सुप्रीम कोर्ट को छोड़कर क्रिमिनल केसेस की जो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील होती है वो कौन सी होती है? हाई कोर्ट ही होती है। तो फिर चंडीगढ़ की कौन सी हाई कोर्ट हुई? पंजाब है ना हाई कोर्ट। सिंपल है, एग्जाम्पल से समझा दिया मैंने आपको। ठीक हो गया बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इंडिया का क्या मतलब है? इंडिया का मतलब है it means the territories to which this code extend. भाई हमारा लॉ है तो कहां लगेगा? इंडिया में ही लगेगा, इंडिया से बाहर थोड़ी लगेगा। तो इंडिया में ही अप्लाई हो रहा है, तो जो टेरिटरीज हमारे विद इन इंडिया आती हैं, जहां पर भी हमारा CRPS crpc अप्लाई होता है वो इंडिया कहलाएगा। नेक्स्ट एक और वर्ड है हमारे पास, इंक्वायरी। देखो कुछ शब्द मैं यहां पर यूज करूंगा जैसे इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन, ट्रायल, इनको ना बड़े ध्यान से समझना, इनको बहुत ध्यान से समझना, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनेशन में काफी पूछे जाते हैं। कई बार कुछ ऐसी चीजें पूछ लेते हैं तुमसे कि बताओ ये इंक्वायरी है या नहीं, ये बताओ ये इसको इन्वेस्टिगेशन कहते हैं, है ना। तो ज्यादातर इंक्वायरी को लेके पूछते हैं कि ये प्रोसीडिंग्स को हम इंक्वायरी बोलते हैं कि नहीं बोलते। Inquiry means every inquiry other than a trial. Trial के अलावा जो कुछ भी हो रहा है वो इंक्वायरी है। Conducted under the court by the magistrate और द कोर्ट। तो कोर्ट या मजिस्ट्रेट ट्रायल के अलावा जो कुछ भी कर रहे हैं वो इंक्वायरी है। कोर्ट या मजिस्ट्रेट ट्रायल के अलावा जो कुछ भी कर रहे हैं वो सब कुछ इंक्वायरी है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा मैं कुछ और एक इंपॉर्टेंट बात है तुमको बता देता हूं। सबसे पहला हमारा कंसेप्ट है इन्वेस्टिगेशन। इन्वेस्टिगेशन खत्म होने के बाद स्टार्ट होती है इंक्वायरी। इंक्वायरी खत्म होने पर स्टार्ट होता है ट्रायल। तो यानी कि अगर हमारी इंक्वायरी चल रही है तो मोटे-मोटे तौर पर हम मान सकते हैं कि हमारा इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो चुका, मोटे-मोटे तौर पर। लेकिन कुछ चीजें हैं हमारी बीच में जो इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन के दौरान भी हम कंसिडर कर सकते हैं, वो मैं बाद में डिस्कस करूंगा। बहरहाल अभी के लिए तो इतनी बात आप समझ लीजिए।
चलिए आगे आते हैं। अब हमारे पास क्या-क्या चीजें इंक्वायरी हो सकती हैं उस कंसेप्ट को समझने के लिए कुछ एग्जांपल्स मैंने दिए हैं in the form of case laws, क्योंकि केस लॉज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इनके बेसिस पर काफी ज्यादा केसेस पूछे जाते हैं और कंसेप्ट भी पूछे जाते हैं, तो वो आपको अच्छे से आना चाहिए। केस का नाम है Bijendra Singh versus state of Jharkhand, 2004 का मामला है, सीआरएलजे, और झारखंड हाई कोर्ट का केस है। पेज नंबर 1913 पर छपा है। Inquiry by magistrate under section 202 CrPC is inquiry within the within this clause, यानी कि इस क्लॉज के पर्पस के लिए अगर section 202 में जो भी कार्रवाई हो रही है, 202 की जो प्रोसीडिंग्स होती हैं वो इंक्वायरी कहलाती हैं। मैं दोबारा बोल रहा हूं, 202 की जो प्रोसीडिंग्स होती हैं वो इंक्वायरी कहलाती हैं, ठीक है। इसके अलावा एक और केस है हमारे पास, CP Nagina versus Om Prakash Agarwal, 1994 CRLJ, page number 2160, ये बॉम्बे हाई कोर्ट का केस है। और यहां पर वो कहते हैं कि जो बेल के लिए प्रोसीडिंग्स होती है ना अंडर section 167 क्लॉज 2 में, ये भी इंक्वायरी होती है और section नंबर 2G में गवर्न होती है। 2G में हमने इंक्वायरी के बारे में बात की ना, तो बेल जब डाली जाती है अंडर section 162 क्लॉज 2 में, और वो जो भी प्रोसीडिंग्स कोर्ट के सामने हो रही होती है बेल की, वो एक इंक्वायरी कहलाती है, ठीक है, वो इंक्वायरी कहलाती है, याद रखिएगा। इसके अलावा कमिटल प्रोसीडिंग्स, क्या कमिटल प्रोसीडिंग्स जो section 209 में कमिट की जाती हैं क्या वो इंक्वायरी होती हैं? वो कहते हैं हाँ इंक्वायरी होती है, लेकिन कहां लिखा है? State of Assam versus Hitram Deka या Deka 1990 CRLJ page number 6, Guwahati का केस है ये, ठीक है। तो कमिटल प्रोसीडिंग्स अंडर section 209 भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स, जो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स में ये होती हैं, ये एक, अ, इंक्वायरी कहलाती है। इसके अलावा कमेंसमेंट ऑफ इंक्वायरी, इस कॉन्टेक्स्ट में एक साइटेशन है Ravindra Rai versus state of Bihar 1984 CRLJ page number 1412, और ये पटना की फुल बेंच का ये केस है। और यहां पर वो कहते हैं an inquiry commences on submission of chargesheet by a police. मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे क्या कहा, मैंने कहा इन्वेस्टिगेशन जब खत्म होती है तो उसके बाद इंक्वायरी स्टार्ट होती है, है ना। तो यहां पर भी Ravindra Rai versus state of Bihar वाले केस में यही फुल बेंच, पट-, पटना की फुल बेंच ने यही कहा कि इंक्वायरी तब स्टार्ट होती है जब चार्जशीट फाइल हो जाती है, जब पुलिस चार्जशीट फाइल कर देती है, ठीक है। अब नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास इन्वेस्टिगेशन। इन्वेस्टिगेशन का क्या मतलब होता है? जांच करना, जिसको तुम हिंदी में वि-, विवेचना भी बोलते हो, विवेचना, अन्वेषण भी कह देते हो आप लोग, है ना। इन्वेस्टिगेशन का पर्पस क्या होता है? इन्वेस्टिगेशन का पर्पस होता है एविडेंस को कलेक्ट करना।
क्यों? ताकि उस पर्सन के अगेंस्ट ये देखा जाए कि कोई ऑफेंस बन रहा है प्राइमा फेसाई के नहीं बन रहा। पुलिस के हिसाब से जो एविडेंस कलेक्ट कर रही है उसके हिसाब से उस, उस व्यक्ति ने वो अपराध किया है या नहीं किया जो कि एफआईआर में उसके अगेंस्ट लगाया गया है, जो एलिगेशन लगाए गए। लेकिन हमारी डेफिनेशन में क्या लिखा है जरा उसको देख लेते हैं। यहां पर वो कहते हैं investigation include all the proceedings under this code for the collection of evidence conducted by the police officer or by any person other than the magistrate who is authorized by the magistrate in this behalf. कहने का मतलब ये कि इन्वेस्टिगेशन वो सारी प्रोसीडिंग्स को इंक्लूड करता है अंडर दिस कोड जिसमें कि हम कोई भी एविडेंस को कलेक्ट करते हैं, और ये इन्वेस्टिगेशन कौन करता है बेसिकली, या तो इसको पुलिस ऑफिसर करता है या कोई और पर्सन करता है जो कि मजिस्ट्रेट नहीं होना चाहिए, लेकिन वो व्यक्ति ऑथराइज होना चाहिए किसी भी मजिस्ट्रेट से जो कि इन्वेस्टिगेशन कर सके। तो इन्वेस्टिगेशन कौन कर सकता है? पुलिस ऑफिसर कर सकता है, कोई ऐसा पर्सन अदर देन मजिस्ट्रेट जिसको मजिस्ट्रेट ने ऑथराइज किया हो कि हाँ भैया तुम इस मामले में इन्वेस्टिगेशन कर लो, ठीक है। तो इसमें जो भी प्रोसीडिंग्स हम इन्वेस्टिगेशन को कन्वेंट करने के लिए या एविडेंस को कलेक्ट करने के लिए करते हैं उसको हम इन्वेस्टिगेशन बोलते हैं। चलो आगे आते हैं। क्या judiciary इन्वेस्टिगेशन में इंटरफेरेंस कर सकती है? आप कहेंगे नहीं, judiciary अलग है, एग्जीक्यूटिव अलग है। एग्जीक्यूटिव का काम है मशीनरी को एनफोर्स करना और judiciary का काम है कि अगर मान लो कोई भी लॉ है उसमें कुछ इन्फ्रिंजमेंट हो रहा है, कोई राइट्स हमें क्लेम करने हैं, कोई लाइबिलिटीज हैं, तो उनको रिजॉल्व करना, उनके राइट्स को एसरटेन करना, उनकी लाइबिलिटी को एसरटेन करना, ठीक है। क्या judiciary इन्वेस्टिगेशन में इंटरफेयर कर सकती है? इस केस में हमारे पास केस है सुप्रीम कोर्ट का, state of Bihar versus G J A C Saldanha A I R 1980 supreme court page number 326। और यहां पर वो कहते हैं the power of police to investigate into cognizable offence is ordinarily not to be interfered with by the judiciary. तो जो पुलिस की जो इन्वेस्टिगेट करने की जो पावर है कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में, वो judiciary के द्वारा इंटरफेयर नहीं की जानी चाहिए। कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में जो भी पुलिस की पावर है इन्वेस्टिगेट करने की, उसमें judiciary कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करेगी। ये लिखा है state of Bihar versus J A C Saldanha वाले केस में। ठीक हो गया, चलो आगे आते हैं। इसके अलावा जो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है किसी पर्सन का, क्या वो इन्वेस्टिगेशन होता है? इसमें भी हमारे पास केस है Anant Kumar versus state of AP 1977 CRLJ, ये आंध्र प्रदेश का केस है और ये पेज नंबर 1797 पर मेंशन किया है। और यहां पर उनका कहना है medical examination under section 54 and 53 is an investigation within the meaning of this definition. तो इस Section में जो इन्वेस्टिगेशन वर्ड इस्तेमाल हुआ है उसमें मेडिकल एग्जामिनेशन भी शामिल होता है। भाई जब कभी भी कोई ऑफेंस होता है मारपीट वगैरह का तो मेडिकल एग्जामिनेशन तो होता ही है। तो मेडिकल एग्जामिनेशन किसका हिस्सा हुआ? इन्वेस्टिगेशन का ही तो हिस्सा, उसका हिस्सा ही तो हुआ। तो वही वो यहाँ पर बोल रहा है। अब जुडिशियल प्रोसीडिंग्स क्या है, इसके बारे में हमारे पास क्लॉज आई में लिखा है। और judicial proceedings include any proceeding in the course of which evidence is or may be legally taken on oath. Judicial proceedings क्या होती हैं? जुडिशियल प्रोसीडिंग्स में वो कहते हैं वो सारा एविडेंसेस जो हम कलेक्ट करते हैं ऑन ओथ या जिसमें एविडेंस ऑन ओथ लीगली ली जा सकती है ऑन ओथ पर। एक तो तुम ले रहे हो एविडेंस को और दूसरा ऑन ओथ ले सकते हो, दोनों बातें हैं, तो वो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स होते हैं। जुडिशियल प्रोसीडिंग्स वो प्रोसीडिंग्स होती हैं जिसमें ऑन ओथ एविडेंस ली जा रही है या ली जा सकती हो, वो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स कहलाती है। नेक्स्ट आते हैं हम जे क्लॉज पर। जे क्लॉज बात कर रहा है लोकल जुरिस्डिक्शन के बारे में। लोकल जुरिस्डिक्शन, भाई हर कोर्ट का एक पर्टिकुलर क्षेत्र अधिकार होता है, उसका टेरिटोरियल लिमिट होती है जिसमें वो एज अ जज या मजिस्ट्रेट एक्ट अपॉन कर रहा होता है। मान लो एक आदमी नोएडा में या दिल्ली में जज है, तो क्या वो बेंगलोर में भी जज कहलाएगा? नहीं, बेंगलोर में तो उसका कोई कैपेसिटी नहीं है, प्राइवेट पर्सन है वहां पर, तो उसकी जो जुडिशियल पोस्ट है वो तो दिल्ली में है, नोएडा में, बेंगलोर में तो नहीं है, है ना। तो वहां पर वो अपना जुडिशियल फंक्शन डिस्चार्ज नहीं कर सकता। इसीलिए यहां पर उन्होंने crpc में लोकल जुरिस्डिक्शंस के बारे में मेंशन किया हुआ है। तो लोकल जुरिस्डिक्शन होता क्या, वो कहते हैं in relation to the court और मजिस्ट्रेट, यानी कोर्ट के कॉन्टेक्स्ट में बारे में बात करें या मजिस्ट्रेट के बारे में बात करें, it means the local area within which the court और मजिस्ट्रेट may exercise all or any of its powers under this code. CrpC में अगर कोई भी मजिस्ट्रेट अपनी पावर को एक्सरसाइज करना चाहता है तो वो सिर्फ अपने टेरिटोरियल एरिया में, अपने लोकल जुरिस्डिक्शन में ही कर सकता है। मैंने आपसे कहा अगर वो जज या मजिस्ट्रेट है, वो कोर्ट है, वो नोएडा में है, तो आप सोचिए कि वो बेंगलोर में जाकर कर सकता है, तो वो नहीं कर सकता क्योंकि वो उसका टेरिटोरियल एरिया नहीं है, उसका लोकल जुरिस्डिक्शन नहीं है। And such local area may comprise, it may comprise the whole of state or any part of state as a state govern, as a state government by, by notification specified. अब ये लोकल एरिया कौन सा हो सकता है? ये पूरा स्टेट भी हो सकता है, ये स्टेट का एक पार्ट भी हो सकता है, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट इस कॉन्टेक्स्ट में कोई नोटिफिकेशन निकाल सकती है। आप सोच रहे होंगे सर ये बात तो समझ में नहीं आई। हाई कोर्ट का जुरिस्डिक्शन पूरे स्टेट में होता है, डीजे का जुरिस्डिक्शन पूरे डिस्ट्रिक्ट का होता है, मजिस्ट्रेट का जुरिस्डिक्शन अपने कुछ पर्टिकुलर थानों में ही होता है। तो यहां पर डिपेंड करता है कि कौन सी कोर्ट के बारे में बात कर रहे हैं हम, उसके हिसाब से ही उनका लोकल जुरिस्डिक्शन तय होता है। ये पूरा स्टेट भी हो सकता है, उसका कुछ हिस्सा भी हो सकता है, लेकिन जो भी स्टेट गवर्नमेंट नोटिफिकेशन में निकालेगी कि इस कोर्ट का ये टेरिटोरियल या ये लोकल जुरिस्डिक्शन होगा, तो वही उनका लोकल जुरिस्डिक्शन कहलाएगा। अब इस कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास एक केस है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, Shri Chand versus state of MP 1992, 1 crimes page number 362। ये मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का केस है। यहां पर उनका कहना है टेकिंग ऑफ एविडेंस के बारे में, it is not necessary that the जज और magistrate concern must be actually recording the evidence in order to amount to judicial proceedings. यानी कि ये जरूरी नहीं है कि जो जज है वो खुद से ही वो स्टेटमेंट को रिकॉर्ड कर रहा हो या खुद से ही एविडेंस को रिकॉर्ड कर रहा हो। In fact occasion to record evidence may not actually arise and still the proceeding may amount to judicial proceeding. हो सकता है जज ने खुद से इनफैक्ट कुछ भी रिकॉर्ड ना किया हो, लेकिन फिर भी वो एक जुडिशियल प्रोसीडिंग्स कहलाए, क्योंकि डेफिनेशन ये कह रहा है कि जब हम लीगली कोई भी एविडेंस ऑन ओथ रिकॉर्ड करते हैं या जिन मैटर्स में ऑन ओथ लीगली हम एविडेंस को रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो मजिस्ट्रेट को जरूरी नहीं है कि वो रिकॉर्डिंग कर रहा हो। अगर वो उस मामले में रिकॉर्डिंग कर सकता है, ऑन ओथ रिकॉर्ड कर सकता है एविडेंस को, तो भी वो जुडिशियल प्रोसीडिंग कहलाएगी। अब उसने रिकॉर्डिंग की हो ये होना जरूरी नहीं है। The test is whether in the course of those proceedings evidence may be legally taken on oath और नॉट। हाँ, वही बात मैंने आपको बोला। सवाल ये उठता है, टेस्ट ये है कि क्या एविडेंस को लीगली ऑन रिकॉर्ड लिया जा सकता है इस मामले में ऑन ओथ या नहीं लिया जा सकता। अगर लिया जा सकता है तो फिर वो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स है। रिकॉर्डिंग किया गया है नहीं किया गया, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ठीक हो गया बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास क्लॉज नंबर के, और ये मेट्रोपॉलिटन एरिया के बारे में बात कर रहे हैं। देखो, मेट्रोपॉलिटन एरिया के बारे में इन्होंने कहा कि वो एरिया जिसको हमने section नंबर 8 में डिक्लेयर किया गया है वो एरिया मेट्रोपॉलिटन एरिया कहलाता है। मेट्रोपॉलिटन एरिया वो होता है जिसकी एरिया, जिस एरिया में जो पॉपुलेशन है वो 10 लाख से ज़्यादा होती है। 10 लाख का 1 मिलियन होता है। तो जिसकी पॉपुलेशन 10 लाख से ज़्यादा होती है वो क्या कहलाता है? मेट्रोपॉलिटन एरिया। ठीक होगी बात। अब नेक्स्ट आते हैं हम नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के बारे में। क्लॉज नंबर एल में मेंशन किया है नॉन कॉग्निजेबल केसेस के बारे में, ऑफेंसेस के बारे में। तो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस वो हैं जिसमें पुलिस ऑफिसर के पास कोई भी अथॉरिटी नहीं होती बिना वारंट के अरेस्ट करने के। और कॉग्निजेबल, नॉन कॉग्निजेबल केसेस भी वही हुए जिसमें पुलिस ऑफिसर के पास कोई भी अथॉरिटी नहीं है without arrest, without warrant arrest करने के लिए।
तो एनसीआर जिसमें एनसीआर लॉज होती है, जो कि section नंबर 155 crpc में लॉज होती है, उन मामलों में पुलिस बिना अथॉरिटी के अरेस्ट नहीं कर सकती। मेक श्योर जिन मामलों में एनसीआर लॉज होती है, यानी कि जो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस होते हैं, उसमें पुलिस कभी भी बिना वारंट के अरेस्ट नहीं कर सकती, उनकी अथॉरिटी नहीं होती। तो यही उन्होंने क्लॉज नंबर एल में बताया है। नेक्स्ट है हमारे पास एक वर्ड इस्तेमाल हुआ है नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन का सिंपल सा मतलब है जो भी आपने ऑफिशियल गजट में पब्लिश किया है थ्रू नोटिफिकेशन, नॉर्मली ये स्टेट गवर्नमेंट करती है, तो उसको हम नोटिफिकेशन बोलते हैं। अब नेक्स्ट जो वर्ड इस्तेमाल हुआ है वो है एन में ऑफेंस। देखो यहां पर कहीं भी शब्द क्राइम नहीं आया, ऑफेंस आया। अब ऑफेंस का क्या मतलब है? Offence means any act और omission made punishable by any law for timing in force and include any act in respect of which the complaint may be made under section 20 of Cattle Trespass Act. तो ऑफेंस का क्या मतलब है? ऑफेंस का मतलब है आप कोई भी एक्ट ले लो, आप कोई भी ओमिशन ले लो, तो कोई भी एक्ट या कोई भी ओमिशन जिसको किसी कानून में पनिशेबल बनाया है, जिसके लिए कोई सजा दी जा रही है, है ना, और जिसके संबंध में मान लो section number 20 cattle trespass act में कोई कंप्लेंट फाइल की गई हो, तो वो एक ऑफेंस कहलाता है। ठीक होगी बात। तो अपराध का मतलब ये कि इस आदमी ने कोई भी एक्ट किया है और इसके लिए कोई सजा मुकर्रर की गई है, प्रस्तावित है, प्रेस्क्राइब की गई है, तो वो ऑफेंस होगा। सर ये बात तो हमारे समझ में आ गई कि इस आदमी ने एक्ट किया, और ये जो ओमिशन का क्या मतलब है? देखो ओमिशन वर्ड जो होता है ना वो भी एक्ट के इक्विवेलेंट ही होता है, लेकिन ओमिशन का मतलब क्या है? ओमिशन का मतलब है हिंदी में लोप कर देना। लोप का मतलब है कि अगर मान लो आपकी किसी का, का, किसी काम को करने की कोई लीगल ड्यूटी थी और वो लीगल ड्यूटी आपने की नहीं, आपकी वो आपके पास किसी काम को करने की कोई लीगल ड्यूटी थी, आपने वो लीगल ड्यूटी की नहीं, निभाई नहीं, तो वो हो गया ओमिशन। एग्जाम्पल के तौर पर मान लो एक जेलर है, जेलर के पास प्रिजनर्स हैं, वो प्रिजनर्स को इस इंटेंशन से कि मैं इनको भूखा मार दूंगा, वो खाना देना बंद कर दे, तो वो खाना उन्होंने दिया नहीं, वो सब मर गए। अब वो आदमी अगर ये कहे, जेलर ये कहे, भाई मैंने तो किसी को कुछ नहीं मारा नहीं, मैंने तो हाथ भी नहीं लगाया, मैंने क्या एक्ट किया? भाई आपकी ड्यूटी थी कि आप उनको खाना खिलाओ, खाना आपने दिया नहीं तो वो भूख से मर गए, यानी कि आपने एक ऐसा एक्ट किया है जो कि ओमिशन है, it's omission to commit the murder, है ना। So this is what they are mentioned here. चलिए आगे देखते हैं। आगे जो शब्द इस्तेमाल हुआ है हमारे पास वो है ओ। ओ वर्ड यूज हो रहा है officer in charge of the police station के लिए, जिसको तुम एसएचओ भी बोलते हो, station house officer, SHO. So station house officer या officer in charge of the police station include when the officer in charge of the police station is absent from the station house or unable from illness or other cause to perform his duties.
देखो, थ्री स्टार वाला जो इंस्पेक्टर है वो एसएचओ या officer in charge of police station कहलाता है, ये आपको पता ही है, ये तो हर आदमी जानता ही है, इसमें कुछ खास बात नहीं है जो मैं स्पेशल आपको बताऊं। लेकिन मान लो वो थ्री स्टार वाला इंस्पेक्टर थाने में मौजूद नहीं है, पुलिस स्टेशन में मौजूद नहीं है, तो उसकी एब्सेंस में जो भी सीनियर मोस्ट टू स्टार वाला या थ्री स्टार वाला जो भी उससे सबॉर्डिनेट होगा वहां पर थाने में मौजूद होगा, वो भी officer in charge of police station कहलाएगा, क्योंकि चार्ज अभी उसके पास है। अब हो सकता है कि जो मेन एसएचओ है, जो ऑफिसर पुलिस स्टेशन है, बीमारी की वजह से, किसी इन्वेस्टिगेशन की वजह से कहीं और ड्यूटी करने के लिए गया हो, कहीं और उसे कॉल अपॉन कर लिया गया हो, वो थाने पे मौजूद ना हो, तो ऐसे सिचुएशन में जो भी उसका सेकंड जो चार्ज जिसके पास होगा, जिसके पास उसका चार्ज होगा, वो ऑफिसर पुलिस स्टेशन कहलाएगा। और other to cause to perform his duties the police officer present at the station house who is next in the rank to such officer. वही मैंने आपसे कहा कि जो भी व्यक्ति उसके नेक्स्ट रैंक का है, उससे एक पद जो नीचे होगा वो वहां का officer in charge of the police station कहलाएगा। And is above the rank of the constable, लेकिन हाँ कांस्टेबल की रैंक से ऊपर होना चाहिए, यानी कांस्टेबल कभी भी officer in charge of the police station नहीं हो सकता, उसका इंस्पेक्टर होना जरूरी है। अब वो सब इंस्पेक्टर है या सीनियर सब इंस्पेक्टर है या इंस्पेक्टर है, वो एक अलग factor. When the state government so direct any other police officer so present, हाँ अगर मान लो कोई और पुलिस ऑफिसर मौजूद हो और स्टेट गवर्नमेंट उनको कह दे कि हाँ भाई ये आदमी जो है यहाँ का ऑफिसर इंचार्ज पुलिस स्टेशन कहलाएगा, तो फिर उसको बना, बना सकते हैं। अगर उसको स्टेट गवर्नमेंट नहीं बनाया तो फिर जो भी नेक्स्ट रैंक का होगा इंस्पेक्टर की एब्सेंस में, तो वो भी ऑफिसर इंचार्ज पुलिस स्टेशन कहलाएगा। इतनी सी बात उन्होंने क्लॉज नंबर ओ में मेंशन की। नेक्स्ट आते हैं पी क्लॉज पर। पी का क्या मतलब है? P includes a house, building, tent, vehicle and vessel. Place का मतलब है कोई भी घर, कोई भी बिल्डिंग, कोई भी टेंट, कोई भी व्हीकल या कोई भी वेसल, क्योंकि इन सभी जगहों पर इंसान रह सकता है या कोई सामान रख सकते हैं, किसी चीज की कस्टडी रख सकते हैं, कोई चीजें स्टोर कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं क्लॉज नंबर क्यू पर, और क्लॉज नंबर क्यू बात कर रहा है प्लीडर के बारे में। अब ये प्लीडर कौन है? When used with reference to any proceeding in the court means a person authorized by or under any law for time being in force to practice in such court and include any other person appointed with the permission of a court to act in such proceedings. क्या मीनिंग है इसका?
कोर्ट में होने वाली प्रोसीडिंग्स के बारे में अगर हम बात करें तो ऐसा पर्सन जिसको कोर्ट में प्रैक्टिस करने के लिए ऑथराइज किया गया हो वो पर्सन प्लीडर कहलाता है। And includes any other person appointed with the permission of a court to act as such proceedings. इसमें वो लोग भी इंक्लूड होंगे जिसको कोर्ट की परमिशन से उस प्रोसीडिंग्स में एक्ट अपॉन करने के लिए परमिट किया गया हो, अपॉइंट किया गया हो। तो प्लीडर का मतलब यह हुआ कि किसी भी कानून के तहत अगर किसी पर्सन को ऑथराइज किया गया हो कि वो कोर्ट के प्रोसीडिंग्स में प्रैक्टिस कर सकता है, अपीयर कर सकता है, या कोर्ट की परमिशन के साथ वो प्रोसीडिंग्स में एक्ट अपॉन कर सकता है, तो ऐसे पर्सन को हम प्लीडर कहलाते हैं, उसको प्लीडर कहते हैं। हमारे पास एक केस है यहाँ पर, Harishankar Rastogi versus Girdhari Sharma, AIR 1978 supreme court, page number 1019। इसमें रिप्रेजेंटेशन बाय प्राइवेट पर्सन के बारे में बात की गई है। क्या कोई प्राइवेट पर्सन भी रिप्रेजेंट कर सकता है? वो कहते हैं it is open to a person who is a party to the proceeding to be represented by non advocate in particular instance और केस। देखिए, ऐसा है कि नॉर्मल केसेस में तो हमेशा लॉयर ही मुकदमे को लड़ते हैं, हम सभी लोग इस बात को जानते ही हैं। क्या ऐसा भी हो सकता है कि कोई प्राइवेट पर्सन उस केस को लड़ ले, मुकदमे को लड़ ले? हरिशंकर रस्तोगी वर्सेस गिरधारी शर्मा वाले केस में सुप्रीम कोर्ट यही बोल रहे हैं। वो कह रहे हैं it is open to the person who is party to the proceeding to be represented by non advocate in a particular instance. अगर वो चाहता है कि कोई नॉन एडवोकेट इस पर्टिकुलर केस में रिप्रेजेंट करे तो उसे कोर्ट के परमिशन से ऐसा कर सकता है। यानी कि कोई नॉन एडवोकेट भी उस मुकदमे में as a pleader act upon कर सकता है। हरिशंकर रस्तोगी वर्सेस गिरधारी शर्मा के केस में यही कहा उन्होंने। क्या वो व्यक्ति खुद से भी लड़ सकता है? हाँ, वो खुद से भी लड़ सकता है। कोर्ट, कोर्ट से परमिशन ले ले, कर ले, कोई दिक्कत नहीं। कोर्ट से वार्न कर देगी कि हाँ बड़ी सारी टेक्निकल बातें हैं जो कि इसमें इन्वॉल्व होती हैं, तो हो सकता है आपको टेक्निकल नॉलेज ना हो तो आप इस केस में प्रॉब्लम हो सकती है। वो कहता है नहीं जी मैं करना चाहता हूं, तो ठीक है करना चाहते हैं तो कर ले आप, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट आते हैं पुलिस रिपोर्ट। पुलिस रिपोर्ट का क्या मतलब है? पुलिस रिपोर्ट का मतलब ये कि मजिस्ट्रेट को पुलिस इन्वेस्टिगेशन करने के बाद जो भी रिपोर्ट सबमिट करता है अंडर section 173 क्लॉज 2 में, उसको हम पुलिस रिपोर्ट बोलते हैं। अगर कोई भी रिपोर्ट पुलिस ऑफिसर इन्वेस्टिगेशन करने के बाद अंडर section 173 क्लॉज 2 फॉरवर्ड करता है किसी भी मजिस्ट्रेट के सामने, तो उसको हम क्या बोलते हैं? पुलिस रिपोर्ट बोलते हैं। ठीक होगी बात।
अब नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास पुलिस स्टेशन। ये पुलिस स्टेशन का क्या मीनिंग है? पुलिस स्टेशन का मतलब है, स्क्रीन पर देखिए, पुलिस स्टेशन का मतलब है एनी पोस्ट और place declared generally और specially by the state government to be a police station. अगर मान लो किसी भी चौकी को, किसी पोस्ट को या किसी भी प्लेस को स्टेट गवर्नमेंट ने किसी स्पेशल या जनरल ऑर्डर से डिक्लेयर कर दिया हो कि ये पुलिस स्टेशन है तो वो पुलिस स्टेशन कहलाएगा। And include any local area specified by the state government in this behalf. अगर मान लो इस कॉन्टेक्स्ट में कोई लोकल एरिया किसी स्टेट गवर्नमेंट ने डिक्लेयर कर दिया हो कि ये पुलिस स्टेशन है तो वो भी पुलिस स्टेशन कहलाएगा। ओके, नेक्स्ट आते हैं, एक वर्ड है हमारे पास पब्लिक प्रोसिक्यूटर। पब्लिक प्रोसिक्यूटर का क्या मतलब है? पब्लिक प्रोसिक्यूटर का वही मतलब है जो कि हमारे section नंबर 24 में मेंशन किया है, और इसमें वो लोग जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के डायरेक्शन पर एक्ट अपॉन कर रहे हैं वो भी पब्लिक प्रोसिक्यूटर कहलाएंगे। तो बेसिकली यहां पर उन्होंने पब्लिक प्रोसिक्यूटर की कोई डिटेल तो डेफिनेशन दी नहीं, उन्होंने रेफरेंस दे दिया कि भैया जब section नंबर 24 आएगा वहां पर उसका मीनिंग हम निकाल लेंगे। तो यहां पर वो लोग जिनको section नंबर 24 में as a public prosecutor appoint किया गया है वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर कहलाते हैं, और वो लोग जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के डायरेक्शन पर काम कर रहे हैं वो भी पब्लिक प्रोसिक्यूटर की श्रेणी में आ जाएंगे। नेक्स्ट आता है वर्ड हमारे पास we sub division. Sub division का क्या मतलब है? सब डिवीजन का मतलब है किसी भी डिस्ट्रिक्ट का सब डिवीजन, किसी भी डिस्ट्रिक्ट का कोई भी सब डिवीजन हो उसको सब डिवीजन कहलाता है। अब यहां पर मैंने इसको बोल्ड तो नहीं किया, ये शायद रह गया है यहां पर गलती से। तो वी के बाद आ गया हमारे पास डब्ल्यू। डब्ल्यू में मेंशन की गए हैं समन्स केसेस। अब ये समन्स केस क्या होता है? समन्स केस का मतलब होता है cases relating to an offence and not being the warrant case, यानी कि वो ऑफेंसेस जो कि वारंट केस नहीं है वो समन्स केस कहलाते हैं। तो समन्स केस की सीधी डेफिनेशन इन्होंने नहीं दी, समन्स केस को डिपेंड किया है वारंट केस पर, तो वारंट केस की डेफिनेशन हमको देखनी पड़ेगी। तो सिंपल सी बात है, समन्स केस वो केसेस होते हैं जो कि वारंट केस नहीं होते, लेकिन अब हमें देखना पड़ेगा कि बेसिकली वारंट केस क्या होते हैं। तो वारंट केस क्या होते हैं? वारंट केस वो केसेस हैं जो कि डेथ से पनिशेबल है, लाइफ से पनिशेबल है, या वो ऑफेंसेस जो कि मोर देन 2 इयर्स की इंप्रिजनमेंट से पनिशेबल है, वो हमारे वारंट केसेस, वारंट केसेस कहलाते हैं। लेकिन उससे पहले हमारे पास एक क्लॉज है डब्ल्यू ए, जरा उनको देख लेते हैं पहले। डब्ल्यू ए क्या है? डब्ल्यू ए में एक वर्ड डिफाइन किया है विक्टिम। विक्टिम का मतलब है a person who has suffered any loss और इंजर्ड और injury caused by reason of the act or omission for which the accused person has been charged, and the expression victim include his or her guardian or legal heirs. तो विक्टिम का मतलब हुआ जो पीड़ित व्यक्ति है, जो एग्रीड व्यक्ति है, जिसको कोई लॉस हुआ है, जिसे कोई इंजरी कॉज हुई है, किसी पर्सन ने, एक्यूज पर्सन ने उसके खिलाफ कोई कोई एक्ट किया जिसकी वजह से उस, कोई क्राइम किया जिसकी वजह से उसे कोई इंजरी हो गई, उसे कोई लॉस हो गया, कोई नुकसान हुआ, उसे कोई चोट लग गई, तो ऐसे व्यक्ति को विक्टिम कहलाते हैं। विक्टिम की श्रेणी में जो पीड़ित है या पीड़िता है, उसके जो गार्जियन हैं या जो उसके लीगल आयर हैं वो भी इसमें शामिल होते हैं। इसीलिए उसके माता पिता, उसके भाई बहन, बेटा बेटी, ये लोग भी लीगल आयर्स में आते हैं। इवन उनके जो गार्जियन होते हैं वो भी इसमें विक्टिम की श्रेणी में आ जाते हैं। अभी मैंने वारंट केस के बारे में बात की, तो वारंट केस में मैंने कहा कि वो सारे मामले जो कि टू ईयर्स से ज़्यादा के लिए पनिशेबल हैं, जो कि डेथ से पनिशेबल हैं, जो लाइफ इंप्रिजनमेंट पनिशेबल होते हैं, ये वारंट केसेस होते हैं। ठीक होगी बात। तो वारंट के लिए हमारे पास डेफिनेशन दी है क्लॉज नंबर एक्स में। नेक्स्ट है हमारे पास वाई। यहां पर उनका कहना है words and expression use herein and not defined but defined in IPC have the meaning respectively assigned to them in that code. अब हो सकता है कुछ शब्द ऐसे हों जो कि हमने crpc में डिस्कस नहीं किए, डिफाइन नहीं किए, लेकिन उनको हमने डिफाइन किया है ipc में। तो ipc में जो उनका मीनिंग होगा वही मीनिंग हम crpc में भी यहां पर उनके पर्पस के लिए ले लेंगे। यहां पर यह बोला उन्होंने वाई क्लॉज में, ठीक है। तो that is all in relation to complete this video. मैं समझता हूं section नंबर टू आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और जल्द ही आपसे मुलाकात होगी इस section नंबर टू के बाद जो हमारा section नंबर थ्री ऑनवर्ड्स जो बाकी के जो प्रोविजंस है crpc के, उन सभी को एक एक करके हम डिटेल में स्टडी करेंगे और सभी सेक्शंस को डिटेल में स्टडी करेंगे। और जल्दी मुलाकात होगी आपके साथ नए वीडियो सेशन के साथ। तब तक के लिए आप मुझे परमिट कीजिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।